हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है study point यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to study point. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे रीजनिंग के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। रीजनिंग मैथ्स साइंस की प्लेलिस्ट बनी हुई है तो उनमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है, उन वीडियोज़ को आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। रीजनिंग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा और ये पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड हमारा वीडियो होगा और ये टॉपिक है फाइंड द मिसिंग नंबर। ठीक है, फाइव क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा, इसमें मिसिंग नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए हम लोग अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं टेन सिक्स नाइन यहाँ पे दिया हुआ है, एटीन फोर्टीन सेवनटीन यहाँ पे दिया हुआ है, ट्वेंटी एट थर्टी फोर दिया हुआ है, बट यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन मार्क और twenty twenty six and thirty two. तो आपको पता करना है कि ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या होगा हमारा सही आंसर। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें पैटर्न फॉलो करना पड़ता है। हमें पहले देखना होता है कि किस तरह का पैटर्न फॉलो करके यहाँ पे आंसर आएगा। तो चलिए हम लोग अपना देखते हैं पहला क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन जो दिया हुआ है यहाँ पे दिया टेन सिक्स और नाइन। तो देखते हैं हम लोग ये कैसे आता है। यहाँ पे टेन सिक्स नाइन, देखिए दो टाइप के तरह से क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। एक होता है लेफ्ट टू राइट और एक होता है अप टू डाउन। तो यहाँ पे हमें जो क्वेश्चन सॉल्व करना है वो हमारा मेथड होगा अप टू डाउन वाला। तो इसमें कैसे सॉल्व करना है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है टेन एटीन ट्वेंटी एट और ट्वेंटी। ठीक है, अब देखेंगे यहाँ पे हमारा ट्वेंटी कैसे आया है। सबसे पहले हम लोग ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ten eighteen twenty eight and twenty. तो अगर आप ट्वेंटी एट में से एटीन माइनस करते हैं, ट्वेंटी एट में से एटीन माइनस करते हैं तो हमारा आंसर क्या आएगा, जो भी हमारा आंसर आएगा उसमें हम ऊपर वाला जो दिया हुआ है उसको हम लोग प्लस कर देंगे। ठीक है, तो आ जाएगा ट्वेंटी। देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझा रहे हैं इसलिए टाइम लग रहा है नहीं तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से आप पाँच से छः सेकंड में सॉल्व कर लेंगे, बस आपको पैटर्न पहचानना होता है। तो मैंने क्या बताया, ट्वेंटी एट में से एटीन माइनस करना है, जो भी आंसर आए, जैसे ट्वेंटी एट में से एटीन माइनस किया तो टेन आया और फिर टेन में ये टेन प्लस कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी। तो यही पैटर्न हमें आगे के भी यहाँ पे देखना है कि क्या यहाँ पे ये फॉलो कर रहा है या नहीं। तो मैंने क्या बताया, अब हम थर्टी फोर में से फोर्टीन माइनस कर देंगे, थर्टी फोर में से फोर्टीन माइनस कर देंगे तो हमारा क्या आएगा, हमारा आएगा यहाँ पे ट्वेंटी। ठीक है, अब ट्वेंटी में प्लस सिक्स कर देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, जो कि यहाँ पे हमारा आ रहा है। अब सेम पैटर्न हमें इस ब्लॉक में भी फॉलो करना है अप टू डाउन। तो यहाँ पे दिया हुआ है सेवनटीन। देखिए अब यहाँ पे हमने ऐसा क्या माइनस करें, उसके बाद उसमें क्या प्लस कर दें तो हमारा थर्टी टू आ जाए। ठीक है, अब हम किस में से माइनस करें सेवनटीन, उसके बाद देखिए इसको ऐसे सॉल्व करेंगे तो question mark minus seventeen plus nine हमको लाना है यहाँ पे थर्टी टू। तो ये कैसे आएगा, तो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे जो दिया हुआ है question mark minus seventeen plus nine is equals to thirty two, ठीक है, माइनस सेवनटीन प्लस नाइन और क्वेश्चन मार्क को हम लोग एक्स लेट कर लेते हैं is equal to thirty two. इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा आंसर फोर्टी, ठीक है, चालीस। तो यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे हमारा जाएगा फोर्टी, जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है। I hope question आपको समझ में आ गया हो। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ five five fifteen six eight six eight twelve question mark two forty four eighty and four fifty. चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। पैटर्न पहले पहचानना है, एक बार आप पैटर्न पहचान लेंगे तो क्वेश्चन बहुत ही आसानी से हो जाएगा। मैंने बताया दो पैटर्न फॉलो करना होता है, लेफ़्ट टू राइट और अप टू डाउन। तो यहाँ पे हमें लेफ़्ट टू राइट करके देखना है तो या अप टू डाउन, ये आपको पहचानना होता है। पहले वाले को देख के करते हैं हम लोग। फाइव सिक्स एटीन, तो five into six into eight multiply करेंगे, गुणा करेंगे तो आ जाएगा दो सौ चालीस। ये आसान था, सिर्फ आपको यहाँ पे आपस में गुणा कर देना, मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे टू फोर्टी आया। इसी तरह फाइव एट ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा फोर एटी आ जाएगा। अब हमें देखना है यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है इसको एक्स सेलेक्ट कर लेते हैं, हमारा आंसर क्या आएगा, यानी कि fifteen into six into x is equal to four fifty, ये हमें आना चाहिए, ठीक है। फिर से देखिए fifteen into six into question mark, question mark को एक्स सेलेक्ट कर लेते हैं, इक्वल टू फोर फिफ्टी। फिफ्टीन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा ninety, ninety into x is equal to four fifty. तो यहाँ से ये ज़ीरो कट गया और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, तो एक्स की जगह हमारे क्या आ गया फाइव, जो कि ऑप्शन डी में साफ साफ दिख रहा है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही आसान था, बस आपको इक्वेशन सॉल्व करना चाहिए, आना चाहिए। और यहाँ पे आपको देखना होता है कि लेफ्ट टू राइट या अप टू डाउन कौन सा यहाँ पे पैटर्न फॉलो हो रहा है। हम लोग इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन पे अभी आते हैं। Seven nine eight eight nine question mark, four nine six, sixty ninety and seventy. मैंने आपको बताया लेफ्ट टू राइट और अप टू डाउन कॉम्बिनेशन हमें देखना होता है। तो यहाँ पे हमारा जो कॉम्बिनेशन होगा वो हमारा होगा अप टू डाउन, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है सेवन एट फोर, इनके साथ ऐसा क्या किया जाए कि सिक्सटी आ जाए। तो यहाँ पे देखिए seven into eight plus four करेंगे तो हमारा आ जाएगा सिक्सटी, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे nine into nine plus nine करेंगे तो हमारा आ जाएगा नाइन्टी। अब इसी तरह थर्ड वाले में देखेंगे eight into question mark, question mark को हम एक्स सेलेक्ट कर लेते हैं, प्लस सिक्स, सेवेंटी आना चाहिए। तो सॉल्व करेंगे हम लोग इक्वेशन, तो eight x plus six is equals to seventy, eight x यहीं रहेगा, सिक्स उधर ट्रांसफ़र हो जाएगा, सेवेंटी माइनस सिक्स, तो सेवेंटी माइनस सिक्स करेंगे। अब यहाँ पे आता है तो हम लोग सेवेंटी माइनस सिक्स करेंगे तो हमारा आ जाएगा क्या, सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर में से फिर यहाँ पे एट डिवाइड कर देंगे तो हमारा जाएगा एट, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है। देखिए क्या करना है, सिंपल सेवन इंटू एट इसको मैं कर रही हूँ प्लस फोर, यहाँ पे सिक्सटी आएगा। इसी तरह nine into nine plus nine, ये हमारा नाइन्टी आ जाएगा। इसी तरह हम लोग लास्ट वाले में करेंगे eight into question mark plus six equals to seventy. तो क्वेश्चन मार्क को हमने लेट कर लिया एक्स, एक्स को जब एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो eight x, eight x plus six is equals to seventy, तो eight x is equal to seventy minus six, तो eight x is equals to sixty four, तो x is equals to eight से डिवाइड करेंगे तो एट, ठीक है, जो कि हमारा ऑप्शन यहाँ पे बी में साफ साफ दिख रहा है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक है रीजनिंग के, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, उसमें ट्रिक से भी सॉल्व किया गया है, तो उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखिएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है five two four, four four seven, two five three, उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है एटीन थर्टी या यहाँ पे दिया हुआ क्वेश्चन मार्क। कैसे हमें यहाँ पे आना है ये आपको देखना है। तो मैंने बताया दो पैटर्न होता है, लेफ्ट टू राइट और अप टू डाउन। तो यहाँ पे हम लोग जो उस पैटर्न को देखेंगे वो हमारा क्या होगा, वो हमारा होगा अप टू डाउन। देखिए जिस साइड लास्ट में सबसे ज़्यादा होता है उसी तरह हमें यहाँ पे पैटर्न फॉलो करना होता है। यहाँ पे एटीन थर्टी और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, तो हमें यहाँ पे अप टू डाउन वाला पैटर्न फॉलो करना होगा। तो यहाँ पे देखना है कि एटीन कैसे आएगा, इसके लिए हम करेंगे क्या, five plus four into two is equal to eighteen, ठीक है, यानी कि पाँच चौक बीस, बीस sorry five four nine, nine में से टू मल्टी, नाइन में टू मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन। इसी तरह यहाँ पे करेंगे टू, इस ब्लॉक को देखेंगे two plus four into five is equal to thirty, कैसे, दो प्लस चार छः, छः इंटू पाँच तीस। इसी तरह four plus seven into three is equal to question mark, तो यहाँ पे क्या आएगा, four plus seven eleven, eleven into three is equal to thirty three, जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है। क्या किया मैंने फिर से देख लीजिए, five plus four into two eighteen, two plus four into five is equal to thirty, then four plus seven into three is equal to thirty three, ठीक है, तीनों मैंने फिर से बता दिया, तो सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। अब लास्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। देखिए मैंने आपको चार क्वेश्चन करा दिया, इस क्वेश्चन को आप होमवर्क की तरह करिएगा और इसका जो भी आंसर आएगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे हमने आज रीजनिंग के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। इससे एक क्वेश्चन आपकी एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर आएगा, इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर आते हैं एग्जाम में और आएंगे। तो I hope ये वीडियोज़ आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिंक दिए हुए हैं उनको आप ज़रूर देखिएगा। देखिए देखिए इस क्वेश्चन में हल्का सा हिंट बता दूँ, मैंने आपको बताया था लेफ्ट टू राइट और अप टू डाउन होता है, क्योंकि यहाँ पे बेस पे ज़्यादा नंबर हैं, यहाँ पे नम, ये लार्जेस्ट नंबर दिया हुआ है, तो हम अप टू डाउन फॉलो करेंगे। कौन सा? अप टू डाउन। तो इसी पैटर्न पे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देगा और जो वीडियोज़ हैं उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैथ्स, रीजनिंग, साइंस, इन सब की प्लेलिस्ट बनी हुई है तो उन वीडियोज़ को भी ज़रूर देखिएगा। Thank you so much for watching. Thank you.